अस्लाम अलेकूम, मैं आज बहुत ही ईजी रेसипी लेकर आई हूं और ये अलू से बन के तैयार हो जाएगी तीन रेसिपी है एक फिलिंग से तीन अलग अलग तरीके कीस तरीके से अफीप रेंसे शेप दे सकते हो, बना सकते हो तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आलो का एक बहुत ही मज़िदा सा मैक्स्चर बनाएंगे फेलिंग बना के रख लेंगे और उसे हम इस्तिमाल करेंगे तो सबसे पहले मैंने एक पैन को गरम कर ली दी उसमें मैंने ओईल डाली हूँ और ओयल डालने के बाद में उसे स्लो ही करना है फास नहीं करना है नहीं तो मसाले जल जाएंगे इसमें मैंने राई, जीरा, अजवाइन, अके लाल मिर्च और कड़ी पता है इसे डाल के हलका सा इसे भून लेंगे इसका खुश बुवाने तक का अब यह हो गया है इसके बाद में कुछ मसाले है नमाग, चाट मसाला, हल्दी, जीरा पॉर्डर, चिली फ्लेक्स और कोटवा अक्खदनिया है और इसे डाल देंगे और इसे हलका सा पून लेंगे गैस का फ्लेम हमें लोही रखना है फास नहीं करना है देखेंगे यह हो च अच्छे से अच्छे से मिक्स करना है ताकि सारे मसाले आलू के साथ मिक्स हो जाए अब इसके बाद में इसे मिक्स कर लेना है फिर उपर से हरा दनिया दाल देना है और इसे मिक्स करके रख लेना है ठंडे होए तक और फिर आगे का प्रोसस स्टार्ट करते हैं तो जिसके समोसा पट्टी ली हूँ अब ये समोसा पट्टी को नम मैं तीन हिस्सों में डिवाइट करूंगी आप चाहे तो ऐसे भी काट सकते हैं या तो आप इसको इस तरीके से तीन फोल्ड कर लीजिए तो फिर ये आसानी से फोल्ड हो जाएगा और कट जाएगा तो ये मैं तीन पा समोसा बनाएंगे बहुत एजी रेसिपी है और बजट फ्रेंडली रेसिपी है आप इसे हसानी से बना सकते हो तो अब ये मैं इसे कट करके इसके इस तरीके से मैं पट्टी पट्टी अलग करके रख लूँगी तो देखे इस तरीके से ये पट्टी को अलग-अलग कर लेन तो ये मैंने तीन पटी को, एक साम मिला के, कट कर ली हôm, तो अब इस तरीके से हो गया है, अब इसके बाद में, इसमें, ये मिक्षर लगाएंगे, ये मैंने आटे को, पानी दाल के इसे बना ली हूँ, और अब इसके किनारों पे ये लग आएंगे, और इसके बीच में हम ये mixture रखेंगे और उसे समोसे की shape देंगे ये mini समोसा है तो इसको इस तरीके से ले लेंगे और बीच में रखते वे उसको हम triangle shape देंगे समोसे का shape देंगे इसी तरीके से मैं सारे समोसे को बना के रख लूँगी फिर उसे एक साथ में फ्राय करेंगे तो इस तरीके से देखिए ये मीनी समूसे बन गया ना बहुत इजी रेसिपी है तो इस तरीके से ही मैं ये सारे बना के रख लूँगी और उसके बाद में उसे हम फ्राय करेंगे तो ये सारे मीनी समूसे बन के तयार हैं तो अब मैंने ओयल को अच्छे से गरम कर ली हूँ और इसे मैं मीडियम फ्लेम पे फ्राय करूँगी ताकि जो ये समोसे है अच्छे से कुरकुरे से फ्राय हो और खाने में बहुत क्रिस्पी बनके तयार हो तो देखे ये मैंने मीडियम फ्लेम पे इसे मैं अच्छे से फ्रा कर ले हूं और यह ब到了 ने के बाद मैं इसे निकाले है लेना wreck duty कनाई करोंरे तरहीज दूहरेखेजब्स को सदेखने इस तरीखें अपान के ड़े कर लोगे और दालते वे उससे रोल कर लेगे रड़ करने के इसे कम से कम आपको एक घंटा फ्रीजर में रखना है ताकि अच्छे से यह सैट हो जाए तो इस तरीके से मैं बना के इसे मैं फ्रीजर में रख दूँगी इसे बिना हम कुछ लगाए फ्राय करेंगे तो अब यह मैं तीसरा स्टेप फॉलो कर रही हूं तो यह मैंने दो ब्र चल की है उसे हम एक्षों कर लेंगे और फिर इसे फ्राय करेंगे तो अब यह मैं इसके बीश में यह डिया सब फ्राय करेंगे अब एक साथ में धाले कर एक साथ में धाला है। यह सब एक इक कर एक साथ करेंगेंगे सूदस्हें तो पानी डल ने कर लिमाट्वेगों कि मिक्सकेश्यों, पानी डल अच्छ hybrid तैलट से फराई में मोफित जरागा से माइनी हम जले में इस्थें तो तो पैले तो पानी तहरा दूस से तैल गरम हो छुका इसे निकाल लेंगे, तो आपके लिए और इसे निकाल लेंगे, है झञाफें तो निकाल लेंगए, उसे السे भी ठी हें, निकाल लेंगे, और यह जो रोल तैयार का्या तो आपकई छापव हो दे महीं होकते है तो आपक hedriक में दोрыंगे, तो अब इसे में डीडिय को लाल करने के बाद उसे मीडियम कर लेना है और तब इसे फ्राय करना है इसके उपर हम कुछ भी नहीं लगाएंगे इसे बिल्कुल प्लेन ही फ्राय करेंगे इसके लिए आपको उसे एक घंटा सैट होने के लिए फ्रीजर में रखना पड़ेगा वह बहुत जरूरी प्रोसेस है त आप लोगों को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी पसंद आए तो प्लीज लाइक करिए कमेंट करिए मेरे चैनल पर न्यू हो इसे सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो मैंने आप लोगों के लिए बिल्कुल लो बजट रेसिपी लेके आई थी फ्रेंडली बजट रेसिपी है तो ये अब ये फ्राय हो चुके हैं तो आपने देखा मैंने किस तरीके से एक फीलिंग से तीन अलग अलग तरीके के पकोड़े बना के तयार करें इस आसान सी रेसिपी को जरूर ट्राय करिएगा विया मानिल्ला